तो सुबह की जल्दबाजी में अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है क्या बनाए नाश्ता, तो फटाफट से इंस्टेंट ये नाश्ता बना करके तैयार करिए, बिना सूजी, बिना आटा, बिना मैदा और बिना बेसन के। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही tasty है। चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे है। तो सबसे पहले यहाँ पे आधा कप हम दही लेंगे। दही को हमने यहाँ पे फ्रेश लिया हुआ है और इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे सब्जियाँ। तो सब्जियों में मैंने गाजर लिया है, टमाटर लिया है, शिमला मिर्च लिया है, हरी मिर्ची ऐड की है। साथ ही इसके ऐड कर देंगे आधा चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, और साथ ही ऐड कर देंगे दो चम्मच जितना इसमें रिफाइंड तेल। ये लीजिए, मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। इसमें मैंने बाद में प्याज भी ऐड कर दिया था, तो छोटे साइज़ का प्याज मैंने बारीक काट करके ऐड कर लिया है। अब यहाँ पे लिया है मैंने आधा कप जितना चना दाल। तो चने दाल को मैंने आधे घंटे पहले भिगो दिया था और इसे अच्छे से भिगने के बाद हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सर जार में। पानी को अच्छे से निकाल लेना है हमें और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे कुछ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा। अच्छे से इसे पीस लेंगे। बहुत ही फाइन इसका पेस्ट तैयार करना है। ज़रूरत लगे तो आप पानी का इस्तेमाल थोड़ा सा कर सकते हैं और इसे अच्छे से हमें फेंट लेना है। तो इस तरीके से फेंट लेने से क्या होगा कि ये एरी हो जाएंगे और जो हमारा नाश्ता है बहुत ही tasty बन करके तैयार होगा, फुला फुला बनेगा। अब यहाँ अपने नाश्ते को सॉफ्ट बनाने के लिए मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ सूजी आधा कप। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बिना भी सिर्फ चने दाल से भी इसे बनाया जा सकता है। तो लीजिए, मैंने इसे बना लिया है, मिला लिया है। अब इसे रखेंगे दो मिनट रेस्ट के लिए। इतनी देर में सूजी जैसे ही फूल जाएगी तो आप देखेंगे कि ये जो है मिक्सचर जो हमने तैयार किया था ये गाढ़ा हो गया है। अब जो हमने दही वाला मिश्रण तैयार किया था सब्जियों वाला, उसे हमें इसके ऊपर इस तरीके से डाल करके अच्छे से मिला देना है।
तो आप मुझे कौन से शहर और कौन से सिटी से देख रहे हैं वो भी मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। मेरी पिछली वीडियो का thanks जाता है कमलजीत गिल जी को चंडीगढ़ से, ललिता यादव लालता जी को रायपुर छत्तीसगढ़ से, द्रौपदी चैत्री जी को कनाडा से, सी जी गीता जी को बेंगलोर से और मुनव्वर सुल्ताना जी को जौनपुर से। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। चलिए वीडियो में आगे बनते हैं। तो यहाँ में मैंने अपने नाश्ते को फ्लफ़ी बनाने के लिए एक पाउच इनो का ऐड किया है, पूरा ऐड कर देंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ देंगे और इसके बाद जो हमने बैटर तैयार किया उसे अच्छे से मिला लेंगे। और ये बैटर को हमें रखना बिल्कुल भी नहीं है, तुरंत के तुरंत ही बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने ग्रीस किए हुए ग्लास और इस तरीके से ढक्कन लिए हैं और इसे हम स्टीम कर लेंगे 10 से 12 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। तो 10 मिनट बाद मैंने चेक किया था तो ये बढ़िया से स्टीम हो गए थे, लेकिन ग्लास वाले थोड़े कच्चे थे और कटोरी वाले जो थे ना वो बढ़िया से स्टीम हो गए थे, तो मैंने उन्हें निकाल दिया और ये भी 12 मिनट के बाद अच्छे से स्टीम हो गए। तो इन्हें मैंने ठंडा कर लिया है। अब आप देख सकते हैं बढ़िया से ठंडे हो गए हैं और चाकू की मदद से मैंने ग्लास को थोड़ा सा स्क्रैप कर लिया था और ये बढ़िया से इन्हें निकाल लिया है। तो हल्का सा इन्हें टैप करिए, स्क्रैप करिए और बढ़िया से ये निकल जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं जाता है। और आप देख सकते हैं हम इसे बहुत ही आसानी से कट भी कर पा रहे हैं और बहुत ही अच्छे से ये पक चुके हैं अंदर से।
तो अब यहाँ पे आप चाहे तो इसे इसी तरीके से खा सकते हैं। बिल्कुल भी आपको इनमें दाल का टेस्ट नहीं आएगा, बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट बन कर के तैयार होते हैं। तो चलिए इसके लिए हम एक तड़का तैयार कर लेते हैं जो कि खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पे मैंने घी गरम किया है। कोशिश करें कि आप ही घी का ही इस्तेमाल करें और घी में ऐड करेंगे थोड़ा सा सरसों, जीरा, सफ़ेद वाला तिल और करी पत्ता। अब इन नाश्तों को हमें इसके ऊपर इस तरीके से प्लेस कर देना है। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया और अच्छे से इन्हें सेक लेंगे हाई फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे ही सेकना है और तुरंत के तुरंत ही इनमें जब कलर आने लगे तो हमें इस तरीके से पलट देना है। बहुत ही सॉफ्ट डेलिकेट्स होते हैं तो आराम से हमें इन्हें करना है और ये हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन में दीजिए या फिर सुबह नाश्ते में बनाइए या फिर आप इसे डिनर में भी बना के खा सकते हैं। हाई इन प्रोटीन है, बहुत ही मज़ेदार खाना है, नाश्ता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और ऐसी और मज़ेदार रेसिपी के लिए फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।